तो friend welcome to back our YouTube channel. Friend कैसे हो? I hope सब लोग अच्छे ही है। मैं फिर से एक ज़बरदस्त जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। TATA STEEL के तरफ से जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है। फ्रेशर्स यहाँ पे कम्प्लीटली एलिजिबल है, एक्सपीरियंस होल्डर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस दोनों के लिए this opportunities है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, इंडिया के अंदर एनी स्टेट एलिजिबल है। सुपरवाइजर, देन तुम्हारा टेक्नीशियंस, देन तुम्हारा जूनियर इंजीनियर, देन तुम्हारा असिस्टेंट इंजीनियर, देन तुम्हारा टेक्नीशियंस, ऐसा करके अलग अलग पोजीशंस के लिए वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओके, और जिसके पास ITI कंप्लीट किए हुए यहाँ पे एलिजिबल है। डिप्लोमा होल्डर भी अप्लाई कर सकते हैं। BE/B.TECH और बीएससी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन भी एलिजिबल है। ओके, सैलरी भी अच्छा ही मिलेगा। ओके, और एक चीज़ बात है, परमानेंट नौकरी होने वाले, कॉन्ट्रैक्चुअल का बात नहीं है। जॉब लग जाएगा तो परमानेंट बेसिस से ही सिलेक्शन होगा। सो, थोड़ा सा डिटेल्स में इन दिस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलो लेट्स स्टार्ट।
करने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, this is my YouTube channel Job go for you. जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई देगा यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आफ्टर that यहाँ पे जो बेल आइकॉन है यहाँ पे जाके क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा जो ऑल है यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। जितने सारे मैं वीडियो अपलोड करेंगे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। ओके।
सो फ्रेंड, जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, टाटा मेटालिक के तरफ से जो जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है। टाटा मेटालिक जो बेसिकली है तुम्हारा TATA STEEL का ही एक पार्ट है। सो टाटा का ही एक पार्ट है टाटा मेटालिक। सो वहाँ से ही बेसिकली जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है। सो फेक नहीं है, रियल है। पहले ही मैं बता देती हूँ क्योंकि फेक वीडियो मैं नहीं बनाती हूँ। सो ये रियल बात है। नेक्स्ट जो पॉइंट है थोड़ा सा दिखा देती हूँ। जैसा स्क्रॉल डाउन करने के बाद तुमको बेसिकली थ्री पोजीशंस के लिए वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिलेगा। फ्रेशर्स जिन लोग है अप्लाई कर सकते, एक्सपीरियंस होल्डर भी एलिजिबल है। ओके, सो फर्स्ट जो है तुम्हारा एक्सपीरियंस होल्डर के लिए है रिक्वायरमेंट फॉर ऑफिसर के लिए वैकेंसीज है। ओके, थोड़ा सा मैं स्क्रॉल डाउन करके दिखा देती हूँ। बेसिकली थ्री पोजीशंस के लिए जो वैकेंसीज है, थ्री पोजीशंस के लिए तुम्हारा बेसिकली खड़गपुर लोकेशंस के लिए वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। खड़गपुर बेसिकली जो है तुम्हारा वेस्ट बंगाल है। सो जिन लोग वेस्ट बंगाल में जॉब करना चाहते हो, this opportunities for you. Okay, ऐसा करके मैं बता देना चाहती हूँ। सो जॉब लोकेशंस बेसिकली तुम्हारा खड़गपुर में होगा क्योंकि खड़गपुर का जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसी के लिए तुम्हारा बेसिकली रिक्वायरमेंट आ रहा है। सो ऑपरेशंस, प्रोजेक्ट्स और ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस, ओके, और other department at Kharagpur. Next जो पॉइंट है, BE/B.TECH और बीएससी इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल और मेट्रोलॉजी, प्रोडक्शंस और इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशंस ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम टू इयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए और डिप्लोमा होल्डर के लिए बेसिकली टेन इयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट जो पॉइंट है सैलरी के बारे में देखेंगे तब बेसिकली यहाँ पे अच्छा ही सैलरी मिलने वाले हैं। ओके, और टाटा के तरफ से तुम्हारा जितने मतलब सैलरी जो मिलता है बेसिकली तुम्हारा अच्छा ही सैलरी मिलता है और बेनिफिट भी इंक्लूडिंग होता है। सो अदर्स बेनिफिट भी यहाँ पे इंक्लूडिंग होगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में देखेंगे। फर्स्ट तुम्हारा रिटर्न ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके बाद ऑनलाइन रिटर्न टेस्ट क्वालिफाई हो जाने के बाद इंटरव्यू होगा बेसिकली। ओके, नेक्स्ट जो वैकेंसीज है स्क्रीन में देख सकते हो, requirement requirement for diploma training और सुपरवाइज़र के लिए है। और एक वैकेंसीज है जो रिक्वायरमेंट फॉर अप्रेंटिसशिप और इंडस्ट्रियल ट्रेन के लिए वैकेंसीज है। Suppose requirement for diploma train के लिए देखेंगे तब फ्रेशर्स यहाँ पे कम्प्लीटली एलिजिबल है, जिन लोग फ्रेशर्स है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा होल्डर के लिए दिस वैकेंसीज है। और यहाँ पे भी बेसिकली तुम्हारा खड़गपुर लोकेशंस के लिए बेसिकली वैकेंसीज निकल के आ रहा है रिक्वायरमेंट फॉर डिप्लोमा ट्रेनिंग और सुपरवाइजर के लिए जो है। नेक्स्ट जो पॉइंट है सैलरी के बारे में देखेंगे। एज ए फ्रेशर्स टाइम तुमको एटीन थाउजेंड पर मंथ तुमको सैलरी मिलने वाले हैं और एक्सपीरियंस होल्डर के लिए तुम्हारा सैलरी ज़्यादा मिलेगा, but as a freshers time तुमको एटीन थाउजेंड पर मंथ तुमको मिलेगा और उसके साथ तुम्हारा कंपनी का जो कंपेंसेशन एंड बेनिफिट मिलेगा। ओके, और यहाँ पे भी बेसिकली सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में देखेंगे, सेम बात है, रिटर्न टेस्ट एंड इंटरव्यू होगा ऑनलाइन मोड में। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है ब्रांच के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा मैकेनिकल, मेट्रोलॉजी, इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और फ्रेशर्स है तो अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस होल्डर भी एलिजिबल है। ओके, और एक चीज़ बात है डिप्लोमा ट्रेन के लिए जो वैकेंसीज है दैट्स मीन फ्रेशर्स, फ्रेशर्स है मतलब एक्सपीरियंस नहीं है तो उसके लिए बेसिकली वन ईयर्स तुम्हारा बेसिकली ट्रेनिंग रहेगा। Okay, so diploma train for a period of one year, one year तुम्हारा कंप्लीट हो जाने के बाद जब तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा तब तुम्हारा कंपनी का जो जैसा नॉर्मल पॉलिसी है सारे पॉलिसी तुम्हारा आ, मतलब तुमको मिलेगा। Okay, so position as a supervisor के लिए तुम्हारा जो बेसिकली वैकेंसीज है तुम्हारा डेजिग्नेशन जो होगा तुम्हारा सुपरवाइजर होगा। ओके, और एक्सपीरियंस होल्डर के लिए तुम्हारा डायरेक्ट सुपरवाइजर का पोजीशंस मिलेगा क्योंकि तुम्हारे पास एक्सपीरियंस है। सो एक्सपीरियंस होल्डर कैंडिडेट को लिए बेसिकली सुपरवाइजर के लिए तुमको डेजिग्नेशंस मिलेगा। बट फ्रेशर्स के लिए दैट्स मीन डिप्लोमा ट्रेन के लिए तुमको बेसिकली वन ईयर्स तुम्हारा ट्रेनिंग रहेगा। वन ईयर्स कंप्लीट हो जाने के बाद कंपनी के तरफ से जैसा तुम्हारा कंपनी का जो पॉलिसी है बेसिकली तुम्हारा मिलेगा, सुपरवाइजर पोजीशंस भी तुमको मिलेगा। ओके, नेक्स्ट जो वैकेंसीज है अप्रेंटिस ट्रेनिंग और इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग और वर्कर के लिए वैकेंसीज है। सो, यहाँ पे भी बेसिकली तुम्हारा खड़गपुर लोकेशंस के लिए वैकेंसीज है। ITI जिन लोग कंप्लीट किया अप्लाई कर सकते हो। ओके, जैसा यहाँ पे ट्रेड के बारे में मेंशन किया, फिटर, देन तुम्हारा मैकेनिस्ट, वेल्डर, टर्नर, टेक्नीशियंस ऐसा करके मेंशन कर दिया, सो अपने हिसाब से जाके चेक कर लेना। Okay, which trade you already pass out. Okay, next जो पॉइंट है, फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं और three years, three years experience, minimum three years experience holder भी एलिजिबल है, बट थ्री इयर्स से ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा तो एलिजिबल नहीं होगा। सो मिनिमम तुम्हारा zero, that's mean freshers apply कर सकते हैं, maximum, maximum three years experience holder eligible है। आईटीआई यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, only for ITI, only for ITI eligible है। नेक्स्ट जो पॉइंट है सैलरी के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा स्टाइपेंड जो मिलेगा, बेसिकली सैलरी नहीं है, स्टाइपेंड जो मिलेगा basically ten thousand eight hundred per month तुमको सैलरी मिलने वाले, और उसके साथ कंपनी का जो others compensation plus benefit including होगा, दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे भी बेसिकली सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में देखेंगे तो फर्स्ट तुम्हारा ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट क्वालिफाई हो जाने के बाद इंटरव्यू के लिए बुलाएगा। ओके, जो पॉइंट है हाउ टू अप्लाई, अप्लाई करने के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लेना। फर्स्ट तुम्हारा पोजीशंस देख लेना, बीटेक, diploma, आईटीआई, ओके, अलग अलग पोजीशंस के लिए वैकेंसीज है जैसा मैं पहले बता दिया। सो, चेक कर लेना। चेक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद अप्लाई ऑनलाइन करके जो दिखाई देगा यहाँ पे बेसिकली तुमको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद फर्स्ट तुमको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। अप्लाई ऑनलाइन में जाके तुमको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के टाइम में सारे डिटेल्स मेंशन करना पड़ेगा क्योंकि फ्रेशर्स है क्या एक्सपीरियंस है, सो फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस। सो नेक्स्ट जो पॉइंट है सारे डिटेल्स ऐसा करके फिल करना पड़ेगा। फिल करने के बाद बेसिकली यहाँ पे जो सबमिट एंड कंटिन्यू में जाके बेसिकली क्लिक करना पड़ेगा। ओके, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद क्या करना पड़ेगा, applications number and date of birth डाल के तुमको लॉगिन में जाके क्लिक करना पड़ेगा। लॉगिन में जाके क्लिक करके तुमको सारे डिटेल्स फिल करना पड़ेगा। ऐसे ही प्रोसीड्योर है बेसिकली। ओके, सो मैं सारे डिटेल्स कवर कर चुकी हूँ। सो वीडियो पसंद लगा तो पहले से लाइक कर देना। ऐसा नया नया जॉब का अपडेटेड पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। और कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना, मैं हमेशा रिप्लाई करने के लिए कोशिश करूँगी। So thank you so much for watching my video. Bye, take care, all the best.